हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करेंगे कार्यपत्रक चौवन की, जो कि 11 नवंबर के लिए जारी किया गया। यह कक्षा नौ का विज्ञान विषय का कार्यपत्रक है। यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे और यहाँ पे अपना कक्षा अध्यापक नाम लिखेंगे। हम आज एक नया पाठ पढ़ने जा रहे हैं बच्चों, जो कि आपकी विज्ञान की पाठ्यपुस्तक का पाठ दस गुरुत्वाकर्षण है और इसमें हम पढ़ेंगे गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम, यानी यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। तो अगर एक सामान्य तौर पर देखा जाए तो गुरुत्वाकर्षण बल हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि आपने देखा होगा कि कोई वस्तु जब ऊपर से गिरती है तो वो नीचे किस लिए आती है? गुरुत्वाकर्षण बल के कारण आती है। चाँद जो घूमता है हमारी पृथ्वी के चारों ओर, वो भी इसी बल के कारण घूमता है, और हमारी जो पृथ्वी सूरज के चारों ओर घूमती है वो भी इसी बल के कारण घूमती है बच्चों। तो आइए ज़रा देखते हैं, समझते हैं और जानते हैं कि गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम के बारे में आपके इस कार्यपत्रक में क्या बताया गया है। चलिए देखते हैं बच्चों। यह देख कर कि एक पका हुआ सेब हमेशा नीचे ही गिरता है, न्यूटन ने अनुमान लगाया कि पृथ्वी हर वस्तु को अपनी तरफ एक बल से आकर्षित करती है। चंद्रमा जो पृथ्वी के चारों तरफ लगातार घूमता रहता है, पृथ्वी द्वारा इसी प्रकार के अभिकेंद्रीय केंद्र को केंद्र की ओर खींचने वाले बल का अनुभव करता है, पर दोनों आपस में कभी नहीं टकराते। इसी प्रकार सभी ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं। इन सब तथ्यों के आधार पर न्यूटन ने निष्कर्ष निकाला कि विश्व में हर एक वस्तु पिंड एक दूसरे को एक ही बल से आकर्षित करते हैं, जिसे गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। तो बच्चों ये क्या कह रहा है, न्यूटन ने जब देखा ये सेब हमेशा नीचे ही गिरता है, तो उसने ये बात सोची कि पृथ्वी चंद्र, जो पृथ्वी है उसके चारों ओर चंद्रमा घूमता है और पृथ्वी सूरज के चारों ओर घूमती है। इसका कारण क्या है? अभिकेंद्रीय बल, यानी केंद्र की तरफ खींचने वाला एक बल। लेकिन ये फिर भी दूस-, एक दूसरे से नहीं टकराते। इसका कारण यह है कि एक दूसरे पर एक समांतर बल लगाते हैं, जिसको हम गुरुत्वाकर्षण बल से समझा सकते हैं, बता सकते हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, चलिए अब जरा गुरुत्वाकर्षण बल का, का सार्वत्रिक नियम पढ़ते हैं बच्चों। गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम पहला है, इस संसार में प्रत्येक वस्तु पिंड प्रत्येक अन्य वस्तु को एक ऐसे बल से आकर्षित करती है जो दोनों वस्तुओं के द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती और उन वस्तुओं के केंद्रों के मध्य दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। यानी कि जो उन दोनों का क्या है, द्रव्यमान है, उनके गुणनफल का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल समानुपाती और उन दोनों के बीच की दूरी, यानी कि मध्य के से मध्य से बीच की दूरी, दोनों के बीच की दूरी का क्या स्क्वायर व्युत्क्रमानुपाती थी, यानी डायरेक्ट इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है बच्चों। इसे कहते हैं गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम कहते हैं बच्चों। आगे ये बल दोनों वस्तुओं को मिलने वाली रेखा की दिशा में लगता है। पहला है, यदि किन्हीं दो वस्तुओं ए और बी का द्रव्यमान कैपिटल एम तथा स्मॉल एम और उनके केंद्रों के मध्य दूरी डी हो तो उनके बीच लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल एफ है। ये क्या है? एफ है। गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम के अनुसार गुरुत्वाकर्षण बल एफ होगा द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती, अर्थात ये केंद्र के मध्य दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती यानी ये, और समीकरण एक और दो को से हमें मिलेगा ये। और अगर हम इसमें गुरुत्वीय स्थिरांक यानी कैपिटल जी को लगा दें तो ये क्या होगा, ये एक इक्वेशन बन जाएगी बच्चों। यहाँ जी अनुपाती स्थिरांक है जिसे सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक कहते हैं, जिसका वर्तमान मान्य मान छः गुणा छः सात तीन गुणा दस की पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी स्क्वायर है। ठीक है बच्चों, चलिए अब जरा गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम के महत्व को जान लेते हैं। गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम अनेक परिघटनाओं की व्याख्या करता है, जिसमें मुख्य है हमारे पृथ्वी से, हमें पृथ्वी से बंधे रखना, पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति, सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति, चंद्रमा तथा सूर्य के कारण ज्वार भाटा, समुद्र में जल के स्तर का बढ़ना और कम होना, नदी में जल का बहना और वर्षा के लिए, इन सब चीज़ों के लिए ये आवश्यक है बच्चों। चलिए बच्चों पहला देखते हैं गुरुत्वाकर्षण का सर्वाधिक नियम लिखिए। तो गुरुत्वाकर्षण का सर्वाधिक नियम है ये बच्चों, जो अभी बताया मैंने आपको, और इसके साथ लिखना आपको ये क्वेश्चन को। अगला है गुरुत्वाकर्षण के सर्वाधिक नियम का महत्व क्या महत्व है, तो ये इन सब कारणों से महत्वपूर्ण है बच्चों, ये सब कारण आप लिख सकते हैं महत्वपूर्ण के लिए। अगला है यदि गुरुत्वाकर्षण बल नहीं होगा तो क्या क्या होता, आपके विचार लिखिए। तो नदियों में जल जल बहना बंद कर देता, ज्वार भाटे में कमी आ जाती, हम पृथ्वी से बंधे नहीं रहते, ये सब चीज़ें होंगी बच्चों। और आखिरी है गुरुत्वाकर्षण बल में जी का निरूपित करता है और उसका मान कितना है, तो जी गुरुत्व गुरुत्वीय स्थिरांक को निरूपित करता है और उसका मान इतना है बच्चों। तो बच्चों ये होगी आपकी worksheet कंप्लीट, और आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.